क्या आप जानते हैं? सिकल सेल एनिमिया से मलेरिया के पती प्रतिरोधात्मक शमता होती है हमारे राज्ज में सिकल सेल एनिमिया से पेडित लोगों की बहुतायत है यहारोग केवल 36 गड में ही नहीं हमारे देश तथा अन्य देशों जैसे दक्षिन अफरीका में व्यापक रूप से पाया जाता है इन इलाकों में मलेरिया का प्रकोप होने से सिकल सेल रोग के वहा को चितरनुसार के लिए इसके कारक लाबदाई हैं हसिया कार कोशिकाओं में मलेरिया के परजीवी जीवित नहीं रह पाते हैं अतह यह मलेरिया के पती प्रति रोधात्मक होता है मनुष्य में लिंग निर्धारन की प्रक्रिया मैंडल की प्रतक्रण के नियम के अनुसार होती है 15.3.2 मनुष्य में लिंग निर्धारन Sex Determination in Human हमने मनुष्य के गुण सुत्रों के बारे में जैविक प्रक्रियाने तीन में पड़ा है हमने यह भी जाना कि मनुष्य में लिंग निर्धारन तेविस्वा गुण सुत्र की एक जोड़ी कारकों से होता है मादा में XX, मर में XY शुक्राणों और अंडानों में गुण सुत्रों की संख्या आधी होती है जब माता का अंडा तथा पीता का शुक्राणों परस पर मिलते हैं तब युगमनज जाइगुट में फिर से द्वेगुनित संख्या हो जाती है इससे संतती बनती है जिसका लिंग इस पर निर्वर है कि उसमें दोनों X है या एक X और एक Y अगर दोनों X है तो मादा बनती है और एक Y एक X गुण सुत्र वाले युगमन जो से नर बनता है Y गुण सुत्र X गुण सुत्र से छोटा होता है चित्र से हम समझ सकते हैं कि नर वा मादा बनने की संभावना हर जोड़े के लिए 50 प्रतिशत है यानि व्यक्ति का लिंग नर या मादा होना पूर्णता एक संयोग की बात है उसके लिए नर तो मा और नहीं पिता जिम्मेदार है नर जनन कुशिकाओं में X, Y होने से व्यक्ति के लिंग निर्धारण में नर का हाथ हो सकता है क्या आप इस बास से सहमत है? क्यू? अनुवंशिकी के शेत्र में प्रथम महत्पून योगदान मेंडल नहीं दिया और इसलिए उन्हीं अनुवंशिकी का जन्मदाता कहा गया है मेंडल ने परिकल्पना की कि प्रत्तिक लक्षन एक जोड़ी कारक के द्वारा प्रकट होता है इसके लगबक साच साल बाद 1920 में टिद्डी के गून सुत्रों पर प्रयोग कर रहे सेटन ने बताया कि मेंडल ये कारक गून सुत्रों पर मौदिध होते हैं और किसी एक जनक के एक जोड़ी गून सुत्र में से एक गून सुत्र ही संतान को मिलता है मैंडल को बैंगनी और सफिद फूल की बीच की कोई अवस्था नजर नहीं आई क्योंकि बैंगनी और सफिद रंग की कारक अलग-अलग गुंसुत्र पर पाए गए अतह मिला जुला स्वरुप बनने की संभावना कम से कम होती है मैंडल की कारक को आगे चल कर जीन कहा गया तब यह सुईकार कर लिया गया कि जीन ही बन्शांगिती के लिए उत्तरदाई हिकाईया है बाद में हमें यह भी पता चला कि एक जीन से बैंगनी रंग निर्धारित होता है पर जीन क्या है? शोध आगे बढ़ा और आनुवाशिक पदार्थ डीने की खोज हुई और उस पर उन हिस्सों की खोज होने लगी जहां से लक्षनों का निर्धारन होता है जीन डीने की उस हिससे को माना गया जिससे प्रोटीन बननी की सुचना मिलती है किसी जिन समू में एक भी जिन में फेर बदल से ने जिन समू बनते हैं ऐसे जिन समू वाले संतान ने जिन समू की होती है चाहे वो हमारे शरी में ही कोई ने जिन वाली कोशिकाओं का समू क्यों न हो ने जिन समू से ने प्रजाती निर्मित होती है और इसके आधार पर प्रजातियों की परिभाशा अनुवांशिक प्रजातियों की अवधारणा जेनेटिक स्पिशिस कॉंसेप्ट की अंतरगत दी जाती है मनुश्य गुंसुत्रों पर पाए जाने वाले जीन का पूरा लेखा जोका तयार हो चुका है इसका कई प्रकार से लाब मिल रहा है जैसे अनुवांशिक रोगों की पहचान वह इनके इलाज में